ओम श्यान्ती आज है 31 दिसंबर 2021 की साकार मुर्ले आए सुनते हैं बाबा के महावाख्यों को मीठे बच्ची सदा सुखी रहो जितना याद करेंगे उतना सुख मिलेगा यही बाप तुम बच्चों को आशिरवाद देते हैं प्रैश्ण संगम युग पर तुम बच्चे ऐसा कौन सा शुबकार्य करते हो जो सारे कल्प में नहीं होता उत्तर पवित्र बनना और बनाना सबसे शुबकार्य है पवित्र बनने से तुम पवित्र दुनिया के मालिक बन जाते हो पवित्र बनने की युक्ती बापने बताई है कि मीठे बच्चे तुम मुझे लव से याद करो देही अभिमानी बनो ऐसी युक्ती सबको सुनाते रहो गेत किसने यह सब खेल रचाया ओम शान्ती शिव बाबा बैठ करके अपने बच्चों को साली ग्रामों को समझाते हैं शिव बाबा को तो सब जानते ही हैं यह भी जानते हैं कि शिव बाबा को अपना शरीर नहीं है शिव की प्रतिमा तो एक ही है इसमें कोई फर्क नहीं आता उनको दिखाते ही है लिंग के समान जैसे मनुष्य हैं तो मनुष्य में कोई फर्क नहीं पड़ सकता आंक नाक कान सबको दो है आत्मा कोई छिपी हुई चीज नहीं है जैसे मनुश्यों की देवताओं की पूजा होती है वैसे आत्माओं और परमात्मा की भी पूजा होती है शिव के मंदिर में जाओ तो धेर छोटे छोटे साले ग्राम रखे हुए है जिनकी पूजा होती है मनुश्यों की दो प्रकार के पूचा होती है एक तो विकारियों की, दूसरी निर्विकारियों की उसको कहा जाता है भूत पूचा क्योंकि यहां तो शरीर कोई का भी पवित्र है नहीं पांच तत्तों का बना हुआ है मिट्टी का बना हुआ पुतला है मुर्तियां बनाते हैं तो भी मिट्टी और पाने मिलाते हैं फिर उसको सुखाने के लिए धूप चाहिए धूप भी आग का अंश है आगे धूप से आग जलाते थे तो बच्चों को यहाँ पता है कि निराकार की भी पूझा होती है साकार देवताओं की भी होती है तो मनुश्यों की भी पूझा होती है देवता है पवित्र यहाँ अपवित्र है बाकी पूझा तो भूतों पांच तत्तों की ही होती है आत्मा क्या चीज है यहाँ मनुश्य नहीं जानते कहा जाता है Realize Yourself आत्मा को Realize करो आत्मा है बिंदी समान कईयों ने साक्षातकार भी किया है वर्णन करते हैं छोटी से लाइट उनसे निकल हमारे में प्रवेश हो गई अच्छा इससे फाइदा तो कुछ भी नहीं हुआ नारद और मीरा भक्ती में तीखे गाए जाते हैं भल साक्षातकार होते हैं प्रंतु सीड़ी उतरनी होती है ना फाइदा अल्पकाल के लिए होता है अभी तुम बच्चे आत्म अभिमानी बने हो जानते हो आगे हम देह अभिमानी थे अब यहां है नई बाते आत्मा पढ़ रही है यहां तो एकदम पक्का कर देना चाहिए बाबा हमको पढ़ाते हैं यहां तो पहला पक्का निश्चे हो जाए आत्म अभिमानी बनना है आधा कल्प आत्म अभिमानी बनते हैं फिर आधा कल्प देह अभिमानी बनते हैं सत्युग में आत्मा को यह शुद अभिमान नहीं है कि हम परमात्मा को जानते हैं शुद अभिमान और अशुद अभिमान होता है ना करतव्य भी शुब और अशुब होते हैं कहा जाता है शुब कार्य में देरी नहीं करनी चाहिए बाब कहते हैं मैं तुमको कितना अच्छा बनाता हूँ, तुम पवित्र बनो तो पवित्र दुनिया का मालिक बनोगे, इन जैसा शुबकार्य कोई हो नहीं सकता, तुम पावन थे, अब घड़ी घड़ी बाब कहते हैं देही अभिमानी बनो, अपने को आत्मा समझ बाब से लव रखना है आत्मा का संबंध ही एक बाप से है वह बैठ पढ़ाते हैं यह practical अनुभव की बात है बेहद के बाप से हम बेहद स्वर्ग का वरसा ले रहे हैं बाप भी कहते हैं हे मीठे मीठे बच्चे आत्माओं को कहते हैं आत्मा इन कानों से सुनती है, तुम समझते हो आज हम को कौन मीठे मीठे बच्चे कह रहे हैं, मीठे मीठे बच्चे बाप का बच्चों पर लव रहता है न, बहुत खुशी से बच्चों की पालना करते हैं, यहां भी बच्चों का बेहद का बाप है, आत्मा कहती है, हम शरी प्रफिर के ओर्गन्स द्वारा सुनाता हूँ अग्यान काल में बाप बच्चें को कितना लव करते हैं जानते हैं यह वारिस है इन्हों को हम लायक बनाता हूँ जिससे बहुत सुखी बने अच्छा वर्सा पाएं कहते हैं ना बच्चे जीते रहो सुखी बनो आशिरवाद निकलती रहेगी बच्चा सदैव सुखी हो प्रंतु वह तो सदा सुखी हो ना सके तुम बच्चे जानते हो बाबा हमको आशिरवाद दे रहे हैं सदा सुखी रहो मुझे याद करो बाप कितना प्यार प्रेम नमरता से बैड समझाते हैं बाप बच्चों का सर्विंट है कितने बच्चों की चाकरी करनी होती है मा मर जाती है तो बाप को सब कुछ बच्चों का करना पड़ता है यह बाप कितना बच्चों को प्यार से समझाते हैं अपने पैरों पर खड़ा होना है हे आत्मा तुमको बाप से वर्सा लेना है देह का भान छोड़ अपने को आत्म समझो यह बड़ा भारी सबक है बच्चे घड़ी घड़ी भूल जाते हैं कहते हैं बाबा को याद करना भूल जाते हैं याद अक्षर बड़ा सहज है योग वानेस्था आदे यह शास्त्रों के अक्षर हैं बाप कितना सहज बतलाते हैं सिर्फ याद करो बाप को देखने से बड़ी खुशी होनी चाहिए, हमारे जैसा बाबा दुनिया में किसी को नहीं मिलता, तुम चानते हो, हम आत्मा पतित बनी थी, अब बाप पावन बनाते हैं, इसलिए पुकारते भी हैं, हे पतित पावन आओ, आकर पावन बनाओ, बाप को याद करने के सिवाए और कोई तक ग्यान, यहां भी बच्चे समझ गए हैं, बाप सत है, चैतन्य है, उनकी आत्मा ग्यान का सागर है, ग्यान की अथोरिटी है, यहां मनुश्यों की महिमा होती है, फलाना शास्त्रों की अथोरिटी है, यहां बाप कहते हैं, मैं ही सभी वेदो शास्त्रों को जानता हूँ, अथोरिटी हूँ, भक्ती मार्ग में चित्र भी दिखाते हैं, विश्णों की नाभी से ब्रम्हा निकला, उनको फिर शास्त्र दिये हैं। ब्रम्हा दौरा सब वेदों शास्त्रों का सार समझाते हैं, बाप सभी बातें अच्छी रिती बैट समझाते हैं, अब ब्रम्हा तो है सूक्ष्म वतन में, भगवान हो गया मूल वतन में, अब सूक्ष्म वतन में किसको ग्यान सुनाएंगे, जरूर यहां आकर सुनाएंगे यह बड़ी समझने की बाते हैं, ब्रम्हा दौरा सबशास्त्रों का सार भगवान कहां सुनाएंगे, सुनाने की बात तो यहां होती है, अभी तुम प्रैक्टिकल में जानते हो, कैसे भगवान आकर ब्रम्हा दौरा हमें सुनाते हैं, बच्चों को तो अथाह खुशी होनी च मनुश्य पांच दस लाग कमाते हैं कितना खुशी होती है यहां बाब बैड तुम्हारा खजाना भरते हैं कहते हैं मुझे याद करो तो तुम सोने जैसा बन जाएंगे यहां भारत सोने की चिडिया बन जाएगा जानते हो बाबा मूल वतन से आकर ब्रम्हा द्वारा हमको शास्त्रों का असार समझा रहे हैं सब राज समझाते हैं उस योग तप दान पुन्यादी से मुक्ती तो कोई नहीं पाता है मनुश्य समझते हैं इन सब रास्तों से हम मुक्ती में जाते हैं अगर ऐसा होता तो फिर पतत पावन बाप को आने की क्या दरकार अगर वह वापिस जाने का रास्ता होता तो कोई जाते ना दुनिया में मनुश्यों की अनेक मत है अब बच्चों को बाप ने समझाया है वापिस कोई भी जा नहीं सकते बाप कहते हैं मैं इन दौारा सब वेदों शास्त्रों का सार समझाता हूं इसने भी बहुत गुरू किये है पढ़ा लिखा है बाप कहते हैं इन सब को भूल जाओ पतत पावन तो परम पिता परमात्मा को ही कहेंगे वह मनुश्य स्रिस्टी का बीज रूप वरिक्षपती चैतन्य है आत्माए सब चैतन्य है तुम चानते हो हमूल वतन में चाकर फिराएंगे पाड़ बचाने आधा कल्प सुख का पाड़ बचाएंगे सारा मदार पढ़ाई पर है जितना पढ़ेंगे उतना उँच पद पाएंगे यहाँ पढ़ाई बहुत उँची है M-object ही है नर से नारायन मनुश्य से देवता बढ़ने की जब आधी सनातन देवी देवता धरम है तब कोई हिंसा होती नहीं वहाँ विकार की बात होती नहीं ना कोई लड़ाई जगड़ा होता है अभी तुम समझाते हो कि जब अनेक धरम हैं तो भाशाएं भी अनेक हैं सबकी एक भाशा हो नहीं सकती अब अद्वैत धरम तुम्हारा स्थापन हो रहा है अद्वैत वा देवता एक अक्षर हो जाता है अभी तुम देवता धरम के बन रहे हो गीत भी है ना बाबा हम आपसे 21 जन्मों के लिए सारे विश्य की बादशाही लेते हैं वहां ऐसे कोई नहीं कहेंगे कि यहां हमारी स्पेश है यहां से तुम पास ना करो यहां तो एक दूसरे को डराते रहते हैं बैठे बैठे लड़ने जगडने का भूता बैठा है तुम बच्चे जानते हो हम श्रुमत पर अपनी राजधानी स्थापन कर रहे हैं हम विश्य के मालिक बनते हैं हम होंगे भारत में ही दिहली के आसपास की नदियों पर होंगे वहां सदैव बहारी मौसम होती है सब सुखी रहते हैं प्रकृती भी सतो प्रधान होती है ना तुम समझ सकते हो हम कैसे दैवी राजधास्थापन कर रहे हैं फिर से तो बच्चों को बाप की याद में बड़ा खुशी में रहना चाहिए निरंतर याद करो और कोई तकलीफ नहीं दी जाती इसमें ही महनत है घड़ी घड़ी बाप की याद भूल जाती है देह अभिमान में आने से उल्टा काम कर लेते हैं पहला विकार है ही देह अभिमान का यहाँ तुम्हारा बड़ा दुश्मन है देही अभिमानी न होने के कारण फिर काम आदी विकार डस लेते हैं बच्चे भी समझती है, मंजिल उची है, पवित्र भी रहना है, तुम हो सच्चे सच्चे ब्रहमन, करोडों को भूम भूम करते रहो, कच्छुए का मिसाल भी यहां तुम से लगता है, बाब समझाती है, भल तुम अपना कामकाज आदी करो, ओफिस में बैठो, देखो कोई ग्रहक नहीं है, तो याद में बैठ चाओ, साथ में चित्र रखे हो, फिर तुम को आदत पढ़ जाएगी, हम बाबा की याद में बैठ चाते हैं, युक्तियों तो बाबा अनेक प्रकार की बतलाते हैं, भक्ती मार्ग में चित्र को याद करते हैं, यहां यहां है फिर चित्र की याद, यहाँ नई बात है न, अपने को आत्मा समझ और बाप को याद करो, नई बात होने कारण महनत लगती है, इसमें प्रैक्टिस करनी होती है, ज्यान तो मिल गया है, यहाँ भी समझाया है, विश्णों से ब्रह्मा कैसे बनते हैं, विश्णों अर्थात लक्ष श्मी नारायन के चुरासी जन्मों के बाद वही ब्रह्मा सरस्वती बनते हैं। यहाँ बाते और कोई शास्त्रों में नहीं है। ऐसे नहीं कि विश्णों की नाभी से कोई ब्रह्मा निकलता है। बाप कहते हैं मैं तुम बच्चों को स्वदर्शन चक्रधारी बनाता हूँ। उसका अर्थ भी तुम चानते हो। यहाँ तुम्हारे अक्षर ही ऐसे गुप्त हैं जो कोई कौपी करना सके। आजकल कौपी भी करते हैं ना। सफेद पोशधारी भी बहुत बनते हैं। रीस क करते हैं इसमें कोई कौपी करना सके। अभी तुम बच्चे समझते हो। जो हम बाबा सेरो सम्मुख बैठ सुनते हैं। बाहर में भी बच्चे समझते होंगे। मदुवन मेशे बाबा ब्रम्हा द्वारा मुरली चलाते हैं। आत्मा ही बाप को याद करती है। याद से व पेकारी बने हैं, पाप करते ही आए हैं, तो जनम जनमांतर का सिर पर बोज़ा है, तमो प्रधान बनते जाते हैं, तमो प्रधान बनने में आधा कल्प लगा है, सतो रजो तमो बनते आत्मा मैली होती है न, खाद पढ़ने से, वह खाद जरूर निकाननी चाहिए, नहीं तो बाप की याद के सिवाए आत्मा उड़ नहीं सकती, माया रावन सबके पंख काट देती है, यह भी समझ की बात है, मोक शादी तो किसको भी मिलता ही नहीं, बुलाते हैं हम पतीतों को आकर पावन बनाओ, बस इसमें और कोई बात ही नहीं, बाप शिक्षा देते हैं, तुम तमो प्रधान से सतो प्रधान कैसे बनेंगे, बच्चों को लिखते भी रहते हैं, बच्चे तुम बाप को भूलने से तमो प्रधान बने हो, अब बाप को याद करो तो सतो प्रधान बनेंगे, सतो प्रधान विश्य का मालिक बनने के लिए बाप को याद करो, तुम्हारी आत्मा में 84 जन्मों का ग्यान है 84 का चक्र पूरा किया है आत्मा में कितना भारे पाट भरा हुआ है यहाँ वंडर लगता है इतनी छोटी आत्मा में कितना पाट भरा हुआ है आत्मा कहती है हम 84 जन्म लेते हैं यहाँ भी अभी तुमको समझ मिली है मनुष्य तो कुछ भी नहीं जानते हैं बाब अभी समझा रहे हैं तो मातमाए 84 जन्म भोगती हो एक शरीर छोड़ दूसरा लेती हो पुनर जनम लेते लेते सीड़ी नीचे उतरते आए हैं अब फिर सतो प्रधान बनकर राज्य करना है तो कितनी खुशी होनी चाहे बाबा हमको बेहद का वर्सा कल्प कल्प देते ही हैं तुम बच्चों को अब पहचान मिली है तुम चानते हो हम माला के दाने बनते हैं जो फिर नमबरवार राच्च करेंगे वहां के राजधानी की जो रसम रिवाज होगी वही फिर रिपीट होगी उनके लिए फालतों ख्यालात करने की दरकार ही नहीं है यहां कैसे होगा, क्या होगा जैसे राच्य क्या होगा, वैसे करेंगे वहां साक्षी हो देखना है चिंतन करने की दरकार नहीं कि क्या होगा अच्छा, मीठे मीठे से कील थे बच्चों प्रती, मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रुखानी बाप की रुखानी बच्चों को नमस्ते, हम रुखानी बच्चों की रुखानी बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते, धारणा के लिए मुख्यसार, नमबर एक, शुब कार्य में देरी नहीं करनी है, पवित्र बन बाप से पूरा वर्सा लेना है, अपने को लायक बना कर अपने पैरों पर खड़ा होना है, एक बाप से पूरा लव रखना है, नमबर दो, काम काज करते एक विचित्र बाप को याद करना है, कोई भी व्यर्थ ख्यालात नहीं करने है, सतो प्रधान बढ़ना है, अपार खुशी में रहना है, वर्दान, स्रेष्ट मत के आधार पर मायावी संग दोश से परे रहने वाले शक्ती स्वरूप भव बच्चियों की एक कंप्लीन रहती है कि संबंधी नहीं सुनते, संग अच्छा नहीं है, इस कारण शक्ती शाली नहीं बन सकते, लेकिन स्रेष्ट मत के आधार पर ज्यान सरूप, शक्ती सरूप के वर्दानी बन, अपनी स्थीती को अचल बनाओ, साक्षी होकर हरे का पाट देखो, अपने सतो गुणी पाट में स्थित रहो, सदा बाप के संग में रहो, तो तमो गुणी आत्मा के संग के रंग का प्रभाव पड़ नहीं सकता, श्लोगन कर्म योगी वह है जो कर्म के कल्प वरिख्ष की डाली पर बैट, कर्म करते भी उपराम स्थिती में रहे, शख्रिया बाबा, शख्रिया